कुल्ता, कुल्ता, कुलता आदि जाति अभिन्न है। ये संस्कृत शब्द कुरिता का अपभ्रंश है। कुलता एक हिंदू जाति तथा संप्रदाय है। महाराज जनक इनका पूर्वज माना जाता है। ये उड़ीसा का पश्चिम भाग में ज़्यादातर रहते हैं। उत्तर भारत में भी फैले हुए हैं। छत्तीसगढ़ का पूर्वी भाग में भी ये लोग रहते हैं, जो कि उड़ीसा प्रदेश गठन से पहले अलग हुआ। ये लोग मूलतः क्षत्रिय चंद्रवंशी हैं। चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त आदि इनकी गोष्ठी से माना जाता है। परंतु ये अब खेतीबाड़ी, व्यवसाय आदि को अपना जीविका का माध्यम मान लिया है। ये कुल्लू उपत्यका वैली हिमाचल प्रदेश से आने का बताया जाता है। कुल्लू का आराध्य और प्रत्यक्ष देवी माँ रामचंडी को ये भी मुख्य देवी मानते हैं। मान्यता के अनुसार ये लोग महाराज दशरथ के दरबार में सेवा करते थे। प्रभु श्री राम के वनवास समय में ये भैया लक्ष्मण और सीता मैया के साथ आए थे। साथ आकर रास्ते पर जगती और सरसरा गांव में, जो कि बद्ध के पास है, वहीं रहने लगे। बद्ध को इसलिए कुलताओं का मूल स्थान माना जाता है। पहचान के तौर पर यहाँ बसा हुआ गांव का नाम लिया जाता है। कुछ शताब्दी के बाद बद्ध के राजा ने पटनागढ़ का राजा को कुछ कुलता खेतीबाड़ी के लिए दिए थे। इन लोगों ने खेतीबाड़ी के लिए खासकर पटनागढ़ गए थे, परंतु किसी कारणवशतः पटनागढ़ से ये बरगढ़ जिला का गायसमा भाग गए। बाद में उनमें से कुछ संबलपुर चले गए। ये अंग, जीरा, महानदी आदि नदियों के किनारे में रहने लगे। उनमें से कुछ राजाओं के द्वारा खेतीबाड़ी के लिए कालाहांडी भी चले गए। कुछ तो मध्य प्रदेश यानी कि छत्तीसगढ़ के तरफ भी जाकर रहने लगे, जो पहले अविभाजित थे। माना जाता है कि उड़ीसा का खंडायत और चसा कुलता जैसा जाति है।
ये भी माना जाता है कि उड़ीसा का शुद्ध डोमाल और कुलता बराबर जाति है। माना जाता है कि आसाम का कालिता, उत्तर प्रदेश का मौर्य आदि कुलता जैसा जाति है, परंतु यह शोध अनुसंधान की विषय है। परंतु यह सत्य है कि ये आर्य मेहनती, चतुर, सुसंस्कृत, बुद्धिमान और रामायणकालीन है। मैं अपना जानकारी पठन और शोध के अनुसार बताया हूँ। गलती के लिए माफ़ी दीजिए। आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगेगा। इस जाति के ऊपर मेरा kulta jati ka bisheshata और sarge debta manche kuilta भी है। मुझे प्रोत्साहित करने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। मैं नया हूँ। Thanks for watching.